Good morning, dear children. How are you today? So, today is Tuesday and the date is 28th of September 2021. Tuesday means आज मंगलवार है और आज दिनांक है 28 सितंबर 2021। सो, आज हम कर रहे हैं pattern worksheet of Hindi. Hindi का आज हम अभ्यास कार्य कर रहे हैं मीन्स रिवीजन कर रहे हैं। मैम ने आपको क्वेश्चन दिए हैं जैसे आपके फ़र्स्ट टर्म असेसमेंट में आने वाले हैं ठीक है? सो स्टार्ट करें हम अपनी वर्कशीट। सो, आप देखो पहला प्रश्न मैम ने कौन सा दिया है? फ़र्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? रिक्त स्थान भरो। सो फिलअप्स हैं ये वर्कशीट आपने पहले भी की है। सो मैम ने ट से टमाटर में आपको रिक्त स्थान भरने को दिए थे। ऐसे ही ये देखो घर का चित्र बना है और उसमें मैम ने व्यंजन लिखे हैं। और जो व्यंजन मैम ने नहीं लिखे हैं वो आप ये देख रहे हो, ये बादल बनाए हैं मैम ने, इसमें वो व्यंजन लिख दिए हैं और इस ट्रायंगल में भी कुछ व्यंजन लिखे हैं। सो शुरू करें अपनी वर्कशीट। सो सबसे पहले देखो कौन सा व्यंजन है। क व्यंजन जो है वो लिखा हुआ है। क के बाद कौन सा व्यंजन आता है? व्यंजन ख। तो हम ख को ढूंढेंगे कहाँ है? ये रहा व्यंजन ख। इसको हम क्रॉस करेंगे और ख व्यंजन यहाँ लिखेंगे। ख यहाँ लिखेंगे, ठीक है? सो आप भी सुंदर सुंदर लिखेंगे। क के बाद कौन कौन सा व्यंजन आता है? ख। ग मैम ने लिखा है। ग के बाद आएगा घ। घ व्यंजन देखो, ये वाले क्लाउड में है, ये वाले बादल में है। इसको ढूंढ लिया हमने, इसको क्रॉस करो और यहाँ लिखो व्यंजन घ से घर। और उसके बाद आता है ङ। हमारी पहली लाइन कंप्लीट हो गई है। क, ख, ग, घ, ङ। दूसरी लाइन कहाँ से स्टार्ट होती है? पहला व्यंजन क्या होता है? व्यंजन च। च व्यंजन ढूंढना है कहाँ है? क्या ये व्यंजन च है बच्चों? डियर चिल्ड्रन, ये व्यंजन च है? नो। कहाँ है? ये रहा व्यंजन च। तो हमने ढूंढ लिया, इसको हम क्रॉस करेंगे और व्यंजन च हम यहाँ लिखेंगे। च। व्यंजन च के बाद आता है छ, जो मैम ने ऑलरेडी लिखा है। छ के बाद आता है व्यंजन ज। ये रहा व्यंजन ज। इसको हमने ढूंढ लिया, इसको करोगे आप क्रॉस और यहाँ लिखोगे आप व्यंजन ज।
ये है झ और ये है ञ। हमने कंप्लीट की अपनी दूसरी लाइन, च, छ, ज, झ, ञ। अगली कौन सी लाइन आती है? थर्ड लाइन, पहला व्यंजन है ट, जो मैम ने लिख रखा है। ट के बाद आता है ठ व्यंजन, जो ये रहा, ये हमने ढूंढ लिया। इसको आप करोगे क्रॉस और यहाँ लिखोगे व्यंजन ठ से ठप्पा या ठ से ठेला। ठ के बाद आता है व्यंजन ड, डमरू। कहाँ है ड से डमरू? ये रहा। इसको क्रॉस करना है और ड डमरू यहाँ लिखना है। ड व्यंजन यहाँ लिखना है। ड के बाद आता है ढ, जो मैम ने लिख रखा है। ढ के बाद आता है अण, वो भी मैम ने लिख रखा है। ट, ठ, ड, ढ, अण। अब हम अपनी चौथी लाइन करेंगे, जिसका पहला व्यंजन क्या होता है? थ से पहले क्या आता है बच्चों? डियर चिल्ड्रन, थ से पहले आता है व्यंजन त। ये रहा, इसको क्रॉस करो, यहाँ लिखेंगे हम त से तलवार या त से तरबूज। थ, द, ध और ध के बाद कौन सा व्यंजन आएगा? व्यंजन न। ये रहा, ये भी हमने ढूंढ लिया। यहां लिखेंगे आप व्यंजन न। त, थ, द, ध, न। सो हम एक बार दोहराएं। क, ख, ग, घ, ङ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न। सो डियर चिल्ड्रन, ऐसे आप अपना प्रश्न पहला कंप्लीट करेंगे। मीन्स आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट होता है ऐसे, जो है रिक्त स्थान भरो। Now let's move to next question. आगे देखें कौन सा मैम ने क्वेश्चन दिया है। सो, आपका प्रश्न दो है, मीन्स क्वेश्चन नंबर टू है, चित्र देखकर सही व्यंजन लिखो। मैम ने चित्र दिए हैं, आपने उनको देखना है, पहचानना है और फिर सही व्यंजन लिखना है। मीन्स वो चित्र से आ, कौन सा व्यंजन से वो चित्र होता है वो लिखना है। ठीक है, चित्र आप मम्मा आपको ड्रॉ करके देंगे, आप इनमें सुंदर सुंदर रंग भरेंगे। ठीक है, अब देखो सबसे पहला चित्र मैम ने क्या बनाया है, ये क्या है?
ख से खरगोश, और खरगोश क्या खाता है? ग से गाजर खाता है है ना? सो, ये है ख से खरगोश का चित्र। तो यहाँ हम मैम ने डॉट्स दिए हैं। सो, व्यंजन हम थ्री लाइंस में लिखते हैं जो सेंटर की ब्लू लाइंस होती हैं उनमें लिखना है। व्यंजन ख से खरगोश होता है है ना? सो, आप एक डॉट लगा के ग से गमला ग से गाजर भी लिख सकते हो क्योंकि दो चित्र हैं इसमें खरगोश भी है गाजर भी है। अब देखो अगला चित्र क्या बनाया है ये क्या है? ड से डमरू। डमरू की आवाज़ कैसे होती है? डम डम डमरू। यहाँ हम लिखेंगे ड व्यंजन, ड से डमरू। ये किसका चित्र है? थ से थर्मस। थ से थर्मस। तो यहाँ हम लिखेंगे व्यंजन थ। और मैम ने बताया है थ व्यंजन को हमने जो लाइन ड्रॉ करनी है वो यहाँ से करेंगे, ठीक है? उसके नेक पार्ट पे नहीं है, ये जो सर्कल वाला है इस पे हम लाइन ड्रॉ नहीं करेंगे। थ से थर्मस। ये किसका चित्र है? ये एक बर्तन है, बर्तन के ऊपर ये ढक्कन है। ढ से ढक्कन। मैम ने एरो दिया है, ढ से ढक्कन। तो यहाँ आप लिखोगे ढ व्यंजन। ट बना के उसको टर्न कर देंगे तो ये बनेगा व्यंजन ढ से ढक्कन। ख से खरगोश, ड से डमरू, थ से थर्मस, ड से ढ से ढक्कन। Now let's move to next question. अगला प्रश्न देखें कौन सा है। So your question number three is, प्रश्न तीन है, अक्षर से अक्षर मिलाओ। यहाँ पे मैम ने अक्षर दिए हैं या व्यंजन दिए हैं, आपने एक जैसे व्यंजनों को मिलाना है, लेकिन उससे पहले आपको व्यंजनों को पहचानना है। देखें कौन कौन से व्यंजन दिए हैं मैम ने, आप भी बोल बोल के लिखेंगे और व्यंजन को पहचानेंगे। ये व्यंजन है घ, थ, ध, छ, झ और ये है अण। घ से घर, थ से थर्मस या थैला, ध से धनुष, ध से धनुष या ध से धोबी, छ से छाता या छ से छड़ी, झ से झंडा या झ से झरना और ये है अण। अब देखो एक जैसे व्यंजनों को आपने मिलाना है। अब ये रहा व्यंजन घ और ये रहा व्यंजन घ।
हम डॉट से डॉट को मिलाएँगे, ठीक है? मैम ने डॉट्स दिए हैं। अब आप तिरछी लाइन खींचेंगे, मीन्स स्लैंटिंग लाइन बनाएँगे और घ को घ के साथ मिलाएँगे। राइट चिल्ड्रन? नेक्स्ट व्यंजन है थ। ढूंढो थ व्यंजन कहाँ है? ये रहा थ। बोल बोल के लिखेंगे सब अपनी वर्कशीट। यहाँ भी हम लोग स्लैंटिंग लाइन खींचेंगे, मीन्स तिरछी लाइन खींचेंगे और थ को थ से मिलाएँगे। नेक्स्ट देखो, ये व्यंजन ध है और यहाँ व्यंजन ध कहाँ दिख रहा है आपको? ये रहा। ध को ध के साथ हम स्टैंडिंग लाइन के साथ ज्वाइन करेंगे, मीन्स सीधी रेखा खींचेंगे। ध को ध के साथ सीधी रेखा खींचकर मिलाएँगे। ध, ये है छ व्यंजन। यहाँ देखो व्यंजन छ कहाँ है? ये रहा। छ को छ से आप मिलाएँगे स्लैंटिंग लाइन खींच के। छ छ, ये रहा झ व्यंजन। यहाँ झ कहाँ है? ये रहा। Draw a slanting line and match. आपने झ को झ से मिलाना है। ये हमारा अण व्यंजन है और ये रहा अण। ये भी हम तिरछी लाइन खींचेंगे, मीन स्लैंटिंग लाइन खींचेंगे और ज्वाइन करेंगे। So dear children, in this way you have to do this question. इस तरह से आपको ये वाला प्रश्न करना है, प्रश्न तीन। और आगे देखें हमारा हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, question number four. So dear children, हमारा चौथा प्रश्न है, चित्र पहचान कर सही व्यंजन पर गोला लगाओ। गोला मीन सर्कल लगाना है, ठीक है। चित्र पहचानने हैं। यहाँ पे आप देखोगे कौन सा व्यंजन से, कौन से व्यंजन से वो चित्र शुरू होता है, उसका पहला अक्षर क्या है, उसको हम सर्कल करेंगे। सो पहला चित्र आपको क्या दिख रहा है? ये है ग से गमला। तो आप ढूंढोगे यहाँ ग से गमला कहाँ है, उसको सर्कल करना है। ये क ख ग, ये रहा ग से गमला, ठीक है। इसको हम करेंगे सर्कल, मीन्स गोला लगाना है, ठीक है। ये है घ और ये है ङ। अगला चित्र देखो, ये क्या बनाया है मैम ने? ट से टमाटर। ट से टमाटर कहाँ है? यहाँ पे ट व्यंजन से शुरू होता है। ये रहा व्यंजन ट, तो यहाँ लगाना है हमने गोला, मीन सर्कल करना है इसको। ठ ड ढ अण। अब तीसरा चित्र कौन सा है? ये क्या है? ये है द से दिया। द से शुरू होता है, द को ढूंढना है। ये ध, ये ध है, ये द है, त थ द, तो इसको हमने सर्कल करना है, ठीक है। इसको गोला लगाना है। ध न, ये किसका चित्र है? अगला चित्र देखो, ये है ज से जग। जब दिख रहा है आपको, च छ ज से जग, इसको आप करोगे सर्कल, मीन्स गोला लगाना है। ये झ है और ये न्य। अगला चित्र देखो, ये क्या है? ये है च से चाबी।
च से चाबी होता है तो च को सर्कल करना है, ठीक है? च, छ, ज, झ, ञ। और लास्ट में देखो मैम ने कौन सा चित्र बनाए हैं, ये क्या है? ये है तारे। बहुत सारे हैं तो तारे। तो त से तारे होते हैं तो त को आप गोला लगाएँगे, त को सर्कल करेंगे। त, थ, द, ध, न। So dear children in this way you have to do your question number four इस तरह से आप प्रश्न चार करेंगे। Dear children do your pattern worksheet of Hindi neat and clean सुंदर सुंदर आप हिंदी की पैटर्न वर्कशीट करेंगे और फिर मैम को आप अपनी वर्कशीट सेंड करेंगे। Okay so all the best dear children और चित्रों में अच्छा अच्छे से रंग भरेंगे। सुंदर सुंदर से आप रंग भरेंगे सभी चित्रों में। Thank you children have a nice day bye bye.